प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सभी तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम छठी कक्षा के विज्ञान का अध्याय वस्तुओं के समूह बनाना पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यह देखेंगे कि हमें क्या पता है। आप अपने आसपास किस प्रकार की वस्तुएँ देखते हैं? अपने आसपास की कोई पाँच गोल वस्तुओं के नाम बताइए। प्लास्टिक से बनी कुछ चीज़ों के नाम बताइए। अपनी कक्षा में काले रंग की वस्तुओं के नाम बताइए। ये सारे काम करने के बाद हमें यह पता चलता है कि सभी प्रकार की वस्तुओं को उनकी शक्लों, यानी कि उनकी आकृतियों, रंग और गुणों के आधार पर भिन्न-भिन्न समूहों में बांट सकते हैं। हमारे चारों ओर की वस्तुएँ। हमारे चारों ओर की वस्तुएँ एक या एक से अधिक पदार्थों को मिलाकर बनी होती हैं। आइए बच्चों, हम एक सूची बनाते हैं और इन वस्तुओं को देखते हैं। तो देखिए, हमारी सूची में अब कौन-कौन सी वस्तुएँ आ गई हैं? जी हाँ, chalk, pencil, pen, notebook, rubber, duster, बाल्टी, कील, बर्तन, माचिस, खिलौने आदि। इतनी सारी वस्तुएँ हमारे आसपास पाई जाती हैं। चलिए अब हम कुछ योजनाबद्ध तरीके से इन्हें देखते हैं। हम उन वस्तुओं के पदार्थों को पहचानने की कोशिश करते हैं जिनसे ये बनी हैं। जैसे एक तरफ वस्तु का नाम रखेंगे और दूसरी तरफ वो पदार्थ जिनसे ये बनती हैं। सबसे पहले लेते हैं बाल्टी। बाल्टी प्लास्टिक, लोहे, पीतल और स्टील की बनी हो सकती है। पेन, पेन भी प्लास्टिक, धातु या कांच के बने हो सकते हैं। पेंसिल, पेंसिल लकड़ी, प्लास्टिक, स्टील की कवर या ग्रेफाइट का बना हो सकती है। और बर्तन, बर्तन प्लास्टिक के, स्टील के, अन्य धातुओं के, चीनी मिट्टी के, कांच के, लकड़ी के या डिस्पोजेबल भी हो सकते हैं। तो बच्चों, इस सारणी से हमें क्या पता चला? इस सारणी से हमें यह पता चलता है कि कुछ वस्तुएँ एक से अधिक प्रकार के पदार्थों की बनी हो सकती हैं। बच्चों, कई बार ऐसा भी होता है कि एक ही पदार्थ से कई अलग-अलग प्रकार की वस्तुएँ भी बनाई जाती हैं। जैसे चलिए यहाँ इस सारणी को देखते हैं। सबसे पहले लेते हैं हम रुई। रुई के गद्दे, कपड़े, चादरें और रजाइयाँ बनी हो सकती हैं। प्लास्टिक प्लास्टिक के खिलौने, बर्तन, लंच बॉक्स, पाइपें और दरवाजे खिड़कियाँ भी बनते हैं। लोहा, लोहे की मशीनें, हथौड़ा, कील, दरवाजे, खिड़कियाँ और भी कई वस्तुएँ बनती हैं। कागज़ कागज़ से पेपर, पुस्तकें, कॉपियाँ, अखबार आदि कई चीज़ें बनती हैं। और कांच कांच के गिलास, शीशा, ऐनक, खिड़कियों में लगने वाले कांच, बल्ब इत्यादि कई चीज़ें बनती हैं। तो बच्चों, इस प्रकार अब हमें यह पता चल गया है कि कई बार अलग-अलग पदार्थों से एक ही प्रकार की वस्तु बनाई जा सकती है और कई बार एक ही पदार्थ का उपयोग करके कई अलग-अलग वस्तुएँ भी बनाई जा सकती हैं। तो अब हम यह कैसे पता करें कि कौन सी वस्तु कौन से पदार्थ से बनाई जानी चाहिए? बच्चों, इसके लिए हमें पदार्थों के गुणों के बारे में जानना होगा। तो चलिए बच्चों, अब हम यह देखते हैं कि पदार्थों के वह सब गुण क्या-क्या हैं जो उसके उपयोग के लिए महत्वपूर्ण हैं। हम पदार्थों को इन कुछ गुणों के आधार पर जानते हैं या वर्गीकृत करते हैं। ये गुण हैं, पहला गुण दिखावट, दूसरा कठोरता, तीसरा गुण विलय या अविलय पदार्थ, चौथा गुण वस्तुओं का जल में तैरना या डूबना और पांचवा गुण है पारदर्शिता। बच्चों, अब हम पदार्थ के इन गुणों का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम उसके दिखावट वाले गुण का अध्ययन करते हैं। बच्चों, हमने यहाँ कुछ वस्तुएँ इकट्ठी कर रखी हैं, जैसे गत्ता, लकड़ी, तांबे की तार, एल्यूमीनियम की शीट, चौक के टुकड़े आदि। आप देख रहे होंगे इनमें से कुछ वस्तुएँ चमकदार हैं और कुछ चमकहीन हैं, अर्थात कुछ में चमक नहीं है। करते हैं। यहाँ हमने कुछ अलग-अलग वस्तुएँ ली हैं, जैसे धातु की चाबी, लकड़ी, पत्थर का टुकड़ा, कील, स्पंज, मोमबत्ती, रुई, चौक आदि। यहाँ जिन पदार्थों को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है, वे पदार्थ कोमल पदार्थ कहलाते हैं, जैसे रुई और स्पंज। लेकिन जिन पदार्थों को संपीड़ित करना कठिन होता है, वे पदार्थ कठोर पदार्थ कहलाते हैं, जैसे कि धातु या लकड़ी। बच्चों, अब हम विलय या अविलय पदार्थों के बारे में जानेंगे। आइए बच्चों, एक क्रियाकलाप के द्वारा हम पदार्थों की विलेयता या घुलनशीलता का परीक्षण करें। तीन जल से भरे ग्लास लें। पहले ग्लास में नमक डालें और चम्मच से विलोडित करें। आप देख सकते हैं कि नमक जल में पूर्ण रूप से विलीन हो गया है।
दूसरे ग्लास में एक चम्मच चीनी डालें और इसे भी चम्मच की सहायता से विलोडित करें। आप देख रहे हैं कि चीनी भी जल में घुल जाती है या विलीन हो जाती है। अब तीसरे ग्लास में एक चम्मच रेत मिलाइए और धीरे-धीरे विलोडित कीजिए। अब थोड़ी देर के लिए इसे रख दीजिए। आप देखेंगे कि रेत पानी में विलीन नहीं होती है। रेत ग्लास के तले पर बैठ जाती है। तो बच्चों, जो पदार्थ जल में घुल गए या विलीन हो गए, वे पदार्थ विलेय पदार्थ कहलाते हैं। परंतु जो पदार्थ जल में विलीन नहीं होते हैं, उन्हें अविलेय पदार्थ कहा जाता है, जैसे कि रेत। इस प्रकार पदार्थों का जल में विलीन होना और विलीन न होना, यानी कि विलय होना या अविलय होना, पदार्थों का एक महत्वपूर्ण गुण है। बच्चों, अब हम देखते हैं कि पदार्थ जल में तैरते हैं या डूबते हैं। हमें पता है कुछ पदार्थ जल के ऊपर तैरते हैं और कुछ पदार्थ जल में डूब जाते हैं। इसके लिए भी हम एक क्रियाकलाप करते हैं। तीन जल से भरे ग्लास लें और साथ में तेल, पत्थर और कुछ सूखे पत्ते ले लीजिए। इन पदार्थों को अलग-अलग ग्लास में डालिए। आप देख सकते हैं कि तेल को जल में डालने पर तेल जल के ऊपर एक परत बना लेता है और जल पर तैरता है। पत्थर जल में डालने पर डूब जाते हैं और सूखे पत्ते जल के ऊपर तैरते हैं, क्योंकि ये बहुत हल्के होते हैं। इस क्रियाकलाप के द्वारा हमें पदार्थों के तैरने और डूबने के बारे में पता चलता है। बच्चों, अब हम पदार्थ के आखिरी गुण, उसकी पारदर्शिता के बारे में जानेंगे।
किसी भी पदार्थ में से प्रकाश निकलने की क्षमता के अनुसार हम पदार्थों को तीन भागों में वर्गीकृत करते हैं, पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी पदार्थ। सबसे पहले पारदर्शी पदार्थ। वह पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को आसानी से देखा जा सकता है, पारदर्शी पदार्थ कहलाते हैं, जैसे कांच, जल और वायु। दूसरे पदार्थ हैं अपारदर्शी पदार्थ। वह पदार्थ जिनसे होकर हम वस्तुओं को नहीं देख पाते हैं, अपारदर्शी पदार्थ कहलाते हैं, जैसे कार्डबोर्ड या गत्ते का टुकड़ा, धातु का कोई बर्तन, इनके आर पार हम नहीं देख पाते हैं। तो ये हुए अपारदर्शी पदार्थ। तीसरी तरह के पदार्थ हैं पारभासी पदार्थ। पारभासी पदार्थ वह पदार्थ होते हैं जिनसे होकर हम वस्तुओं को देख तो सकते हैं, परंतु बहुत स्पष्ट नहीं। इस प्रकार के पदार्थों को पारभासी पदार्थ कहा जाता है, जैसे कि ट्रेसिंग पेपर या किसी नॉर्मल पेपर के ऊपर तेल या बटर लगाकर उसे हम ट्रेसिंग पेपर में बदल सकते हैं। उस पेपर के आर पार जब हम देखने की कोशिश करते हैं तो हमें दिखाई तो देता है, परंतु बहुत स्पष्ट नहीं। तो इस प्रकार के पदार्थों को पारभासी पदार्थ कहा जाता है। तो बच्चों, अब हम इस अध्याय की दोहराई करेंगे। हमारे चारों ओर की वस्तुएँ कई प्रकार के पदार्थों से बनी हैं। कई वस्तुएँ एक या एक से अधिक प्रकार के पदार्थों से मिलकर बनी होती हैं। कुछ पदार्थ दिखने में चमकदार होते हैं, परंतु कुछ चमकहीन होते हैं। कुछ पदार्थ स्पर्श करने पर कठोर लगते हैं तो कुछ अन्य कोमल लगते हैं। कुछ पदार्थ जल में विलय होते हैं जबकि कुछ अन्य अविलेय होते हैं। वस्तुओं को उनके सुविधा तथा गुणों के सही अध्ययन के लिए एक साथ समूहित किया जाता है। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी। उम्मीद है कि आप सभी को उत्तर आते होंगे। धातु से बनी पाँच वस्तुओं के नाम सोचें और लिखें। दो खुरदरे पदार्थों का उदाहरण दीजिए। विलेय और अविलेय पदार्थों में अंतर बताइए। जल में तैरने वाली और डूबने वाली कुछ वस्तुओं के उदाहरण दीजिए। अपारदर्शी पदार्थ का उदाहरण दीजिए। बच्चों, इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सभी को यह अध्याय समझ आ गया होगा। बच्चों, आप तंदुरुस्त रहिए, पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। धन्यवाद।